जय हिंद दोस्तों, मैं अनुराग और आशा करता हूँ आप भी बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, यूनिवर्सल सीरियल बस यानी यूएसबी, इसके बिना आज अपन अपने कंप्यूटर को इमेजिन ही नहीं कर सकते, क्योंकि आज के समय में यूएसबी पोर्ट जो है वो अधिकतर जितने भी आपके एक्स्ट्रा डिवाइसेस होते हैं पीसी के अलावा, वो सारे यूएसबी पोर्ट से ही कनेक्ट होते हैं। आप इनको कीबोर्ड, माउस देख लीजिए, प्रिंटर देख लीजिए, स्कैनर देख लीजिए और अदर जो भी डिवाइस आपके कनेक्ट होते हैं सभी यूएसबी पोर्ट से कनेक्ट होते हैं। दोस्तों, इसका यूएसबी पोर्ट को इन्वेंट जो इन्होंने इंडियन बॉर्न एक अमेरिकन इंजीनियर थे अजय वी भट्ट, इन्होंने 1996 में इन्वेंट किया था। उस समय इसकी स्पीड जो थी 12 एमबीपीएस थी और उसके बाद इसके काफ़ी सारे वर्जन आ चुके हैं, जैसे यूएसबी 2 आया था 2000 में, ये 480 एमबीपीएस इसकी स्पीड थी। यूएसबी 3 था 2008 में इन्वेंट हुआ था, उसकी स्पीड 5 जीबीपीएस थी। और 2019 में यूएसबी 4 इन्वेंट हुआ जिसकी स्पीड 80 जीबीपीएस थी, जो कि फर्स्ट वर्जन था। और इसका यूएसबी 4 का सेकंड वर्जन आया है, ये 120 जीबीपीएस इसकी स्पीड है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि इस तरह इनकी स्पीड है। तो अब इसके इसमें जो आपने देखा होगा कि इसमें हमें कई बार अलग-अलग तरह के एरर्स देखने को मिलते हैं, तो उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे सारा अभी। तो सबसे पहले मैं आपको इसके बारे में थोड़ी सी जनरल नॉलेज देता हूँ। दोस्तों, क्या होता है कि यूएसबी पोर्ट जैसे आप कंप्यूटर में लगाते हैं, यूएसबी पोर्ट पे कनेक्ट करते हैं कोई भी डिवाइस, तो सभी पोर्ट उसमें यूज़ नहीं हो पाते, कुछ पोर्ट्स ओपन रह जाते हैं। और होता क्या है उसमें डस्ट के साथ है ना, समय के साथ उसमें डस्ट आ जाती है और कार्बन भी इकट्ठा बन जाता है। तो उसको आप या तो किसी ब्रश से साफ़ कर सकते हैं जब आपको यूज़ हो, या कोई यूएसबी पोर्ट उसका वर्क ना कर रहा हो, और आप बंद कंप्यूटर बंद करके उसको किसी थिनर वगैरह से, किसी ब्रश से भी साफ़ कर सकते हैं, ताकि उसका जो डस्ट वगैरह ये चिपक जाती है वो उसकी हट जाए, क्लीन हो जाए। और जब वो सूख जाए उसका थिनर, तब आप उसको फिर ऑन करें कंप्यूटर को। तो इस तरह से भी उसको साफ़ कर सकते हैं। और दोस्तों, और इसके अलावा क्या होता है कि जो आपने देखा होगा कंप्यूटर में जो लैन कार्ड के पास में जो यूएसबी पोर्ट होता है, इनकी भी नंबरिंग होती है बेसिकली। और जो यूएसबी पोर्ट लैन कार्ड के बिल्कुल नियर होता है वो पोर्ट 1 होता है, और सबसे अच्छा जो उसका यूएसबी पोर्ट होता है वो वही काउंट होता है अच्छे से, मतलब कि अब उसमें आप कोई भी डिवाइस लगाएंगे तो वो चल जाएगा। जैसे कि आपने प्रिंटर लगाया तो हैवी डिवाइस होता है थोड़ा, यूएसबी पोर्ट पे आप ये लगाते हैं या कोई और अदर डिवाइस लगाते हैं, इसके अलावा आप पेन ड्राइव लगाते हो, तो सारी डिवाइसेस उस पर चल जाएंगी। लेकिन समटाइम्स क्या होता है कि आप जब आप उसमें पोर्ट्स में कुछ डिवाइसेस कनेक्ट कर देते हैं तो उसमें पोर्ट जो पावर होती है उसकी वो स्प्लिट हो जाती है, धीरे धीरे कम हो जाती है। पुराने डिवाइसेस में मैंने कई बार देखा है सिस्टम्स में, तो उसमें क्या होता है कि आप जब 3 या 4 डिवाइस लगाने के बाद जब आप उसमें यूएसबी पोर्ट पे कोई और कुछ कनेक्ट करते हैं तो वो चल नहीं पाता, वर्क नहीं कर पाता और उसमें एरर आ जाता है कैन परफॉर्म फास्टर, इस तरह से। तो वो क्या होता है कि आप उसको जो पोर्ट पास में होते हैं, जो बड़े डिवाइस होते हैं, वो आप उसके पास में लगाएं लैन कार्ड के, और जो छोटे डिवाइस है जैसे कीबोर्ड या माउस हो गया या पेन ड्राइव हो गया, वो आप फ्रंट पैनल पे या फिर अदर दूसरे पोर्ट्स पे भी कनेक्ट कर सकते हैं। यूएसबी पोर्ट को तो आप फ्रंट पैनल पे कनेक्ट कर लें, कोई इशू नहीं है, क्योंकि वो बहुत छोटा सा होता है और आगे लग जाता है उसमें सी सिस्टम पे, वो वर्क भी कर जाते हैं सारे। लेकिन अगर कोई बड़ा डिवाइस है तो वो आप उस पर लगाएं, और कोई भी अगर आपको ऐसा डिवाइस लगता है जो आपका समहाउ किसी भी रीज़न से नहीं वर्क कर पा रहा है, तो आप उसको लैन कार्ड के पास में जो पोर्ट होगा यूएसबी का उस पर कनेक्ट करेंगे तो उस पर ज़्यादा चांस होते हैं चलने के। तो ये आप ट्राई करके देखें कभी भी आपको लगता है। और इसके अलावा दोस्तों, जब आप ज़्यादा से ज़्यादा डिवाइसेस कनेक्ट करते हैं इस पर यूएसबी पोर्ट पे, तो जो अगला भी जो भी आप नया डिवाइस कनेक्ट करते हैं उसमें इस तरह की प्रॉब्लम्स आने के ज़्यादा चांस होते हैं कि उसमें एरर आ जाता है, कैन परफॉर्म फास्टर, या स्पीड का थोड़ा सा इशू आता है, या डिटेक्ट नहीं कर पाता है, या नॉट रिकॉग्नाइज की प्रॉब्लम आ जाती है। तो वो उस तरह से आप इस चीज़ को भी ध्यान रखें। और कोई डिवाइस एक्स्ट्रा आपका कनेक्टेड है तो आप नहीं यूज़ कर रहे हैं तो उसको आप हटा भी सकते हैं। जैसे आप ये देख रहे हैं यूएसबी पोर्ट 1, ये फर्स्ट टाइम जो यूएसबी पोर्ट आया था तो उस तरह इस तरह का इसका पोर्ट होता था। ये प्रिंटर से कनेक्ट होता है, जो प्रिंटर पोर्ट कनेक्ट होता है प्रिंटर पे, वो इस तरह का पोर्ट होता है। ये यूएसबी 3 का कनेक्टर है जिसमें अंदर आपको इंटरनल साइड जो है उसकी ब्लू कलर की नज़र आएगी यूएसबी पोर्ट पे, तो इससे पता चल जाता है आपको ये यूएसबी पोर्ट 3 है। तो नए डिवाइस कोशिश करें कि आप यूएसबी 3 पे लगाएं। अगर कोई पुराना डिवाइस आप लगा रहे हैं तो वो आप यूएसबी 1 पे भी लगा सकते हैं, यूएसबी ये जो पुराने वाला डिवाइस होता है। ये सारे डिवाइसेस जो हैं वो आजकल फ़ोन पे आते थे पहले, you type C connector हो गया, ये माइक्रो कनेक्टर हो गया, ये मिनी कनेक्टर हो गया, ये हार्ड ड्राइव वगैरह में भी आते थे पहले। और जो आजकल यूएसबी 3 वाली हार्ड ड्राइव आ रही है, एक्सटर्नल ड्राइव, उनमें इस तरह का पोर्ट आ रहा है यूएसबी 3 वाला। तो ये आप इस तरह से देख के यूज़ कर सकते हैं, आपको पता चल जाएगा, आपने देखे भी होंगे सारे, यूज़ भी कर रहे होंगे। तो इसके बाद हम चलते हैं आगे। दोस्तों, अगर आपको कभी भी ऐसा लगता है कि आपका यूएसबी पोर्ट ठीक से वर्क नहीं कर पा रहा है तो आप क्या करें, विंडोज़ के रन पे क्लिक करें और इसमें आप dev M G M T dot M S C लिखें, D E V M G M T dot M S C. आप ये क्लिक करेंगे तो डिवाइस मैनेजर आपके पास ओपन हो जाएगा और आप इसमें, इसके बाद आप व्यू में जाएं, शो हिडन डिवाइसेस करें तो आपको यहाँ पे जो भी डिवाइसेस हिडन होंगे वो सारे शो हो जाएंगे। तो इसमें क्या कर सकते हैं दोस्तों कि जैसे आपको कोई एक्सक्लेमेशन का साइन दिख रहा है तो उसको आप इसको कुछ देर के लिए आप डिसेबल कर सकते हैं और कुछ सेकंड छोड़ने के बाद उसको आप फिर दोबारा से इनेबल कर दें। इस तरह से प्रॉब्लम सॉल्व होने के चांस होते हैं। और इसके बाद आप जो यूएसबी पोर्ट हब है इसको आप राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज़ पे क्लिक करें, पावर मैनेजमेंट पे जाएं और जो ये वाला चेक मार्क होता है इसको आप अगर आपके टिक मार्क लगा हुआ है तो आप इसको अनचेक कर दें और इसी तरह से आप दूसरे पोर्ट पे भी इसी तरह से अनचेक कर दें, इसी तरह से अनचेक कर दें और एक बार सिस्टम रीस्टार्ट करके देखें कि कुछ मतलब उसमें डिवाइसेस में प्रॉब्लम होती है या कनेक्ट होना शुरू हो गया नहीं हुआ, क्योंकि कई बार ड्राइवर्स जो होते हैं स्क्रीन के स्टक हो जाते हैं, अपडेट नहीं हो पाते किसी भी रीज़न से, तो उसके बाद ही इस तरह की दिक्कत आनी शुरू हो जाती है। दोस्तों अगर इसी तरह से अगर आपका कोई डिवाइस नहीं कनेक्ट हो पा रहा है किसी भी रीज़न से किसी भी पोर्ट पे, तो आप उसको एक बार दूसरे सिस्टम पे भी हो सके तो ज़रूर लगा के देखें, कहीं ऐसा ना हो कि आपके किसी हार्डवेयर में ही उसमें यूएसबी ड्राइव में ही प्रॉब्लम हो, तो आप वो भी चेक कर सकते हैं। दोस्तों अगर इतना सब कुछ होने के बाद भी अगर प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रही है, गूगल पे जाएं और सर्च करें यूएसबी रिपेयर टूल, तो इसमें आपको दो तीन साइट मिल जाएंगी, मेजर गीक और एक और है ये वाली, इस पर आप जाके डाउनलोड कर सकते हैं टूल। ये आपको दिख जाएगा यहाँ पे टूल, यहाँ से आप डाउनलोड कर लीजिए और इसको अनजिप करके आप रन करेंगे और आप यहाँ से भी इसको क्लिक करके रिपेयर कर सकते हैं। समटाइम्स यहाँ पे कुछ सॉल्यूशंस मिल जाते हैं कि अगर आपका नहीं हो पा रहा है किसी भी रीज़न से या कोई दिक्कत आ रही है, तो ये भी आप सॉल्यूशन चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों ये सारे सॉल्यूशंस थे, पॉसिबल सॉल्यूशंस जो मैंने आपके साथ शेयर किए। तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो शेयर, कमेंट एंड लाइक करें और चैनल सब्सक्राइब कर लें। तो मिलते हैं वीडियो में, अगली वीडियो में दोस्तों, बाय।